नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज हम सीखने वाले हैं शिन पेन के बारे में। शिन पेन मतलब कि ऐसे मेडिकल कंडीशंस के जिसके अंदर आपके पैरों में जो है वो दर्द होता है, पाँव में दर्द होता है, या फिर दौड़ने के बाद आपके पैर में काफ़ी जो है वो दर्द होता है, तो ऐसे कंडीशन को शिन पेन कहा जाता है। तो उसकी डिटेल स्टडी करेंगे आज के लेक्चर में और जानेंगे कि उसके लिए पांच सबसे अच्छी दवाइयाँ कौन सी है। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और जानते हैं शिन पेन के बारे में। तो शिन पेन एक ऐसे मेडिकल कंडीशन है कि जिसके अंदर आपके सीन बोन के आसपास का जो एरिया है वहाँ पे आपको काफ़ी दर्द होता है, काफ़ी पेनफुल कंडीशंस प्रोड्यूस होती है, वहाँ पे सूजन देखने को मिलती है। और स्पेशली जब आप दौड़ते हैं या फिर कोई ऐसी एक्टिविटी करते हैं कि जिससे आपके लोअर लेग के ऊपर प्रेशर आता है, तो उस वक्त आपको काफ़ी जो है दर्द का महसूस होता है। और स्पेशली उसके कारण आपका जो डेली रूटीन वर्क है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो है वो असर होता है कि जिसको हम शिन पेन की कंडीशन कहते हैं। तो ये होने के रीजंस क्या है? तो अगर ओवर यूज़ होता है आपके लोअर लेग का जो पोर्शन है कि स्पेशली वहाँ के जो मसल्स है, वहाँ के लिगामेंट्स है, उनका ओवर यूज़ हो जाता है और ओवर यूज़ के कारण ऐसी कंडीशंस कही जाती है कि जो ओवर यूज़ इंजरी कही जाती है आपके लेग्स की, और उसके कारण जो सीन बॉन का जो पोर्शन होता है वहाँ पे आपको काफ़ी जो है वो दर्द का महसूस होता है। और ये होने का रीजंस होता है कि जो वहाँ की जो टिश्यूज़ होती है, वहाँ के जो बॉन्ड टिश्यूज़ कही जाती है, या फिर जो टेंडन का जो भाग कहा जाता है, या फिर जो मसल्स होते हैं वहाँ पे सूजन देखने को मिलती है और उसके कारण आपको जो है वो काफ़ी दर्द होता है। तो इसका एक रीज़न ये भी होता है कि अगर आप एक्सेसिव रनिंग करते हैं, एक्सेसिव आपने एक्सरसाइज कर ली है, तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं डायग्राम के अंदर, तो स्पेशली ये एरिया में आपको जो है वो दर्द होता है। और एनाटॉमी में हम देखें तो यहाँ पे जो बॉन्स है हमारे दो, कि जिसको कहा जाता है फिब्यूला और टीबिया, तो ये जो बॉन्स का जो एरिया होता है वहाँ पे आए हुए जो मसल्स होते हैं, जो लिगामेंट्स होते हैं, या फिर जो बॉन्ड टिश्यूज होती है, वहाँ पे प्रेशर पड़ने के कारण या फिर एक्सेसिव उनके यूज़ के कारण जो है वो सूजन देखने को मिलती है और उसके कारण आपको जो है वो काफ़ी दर्द होता है। तो ये प्रॉब्लम को मीडियल टिबियल स्ट्रेस सिंड्रोम भी कहा जाता है, बिकॉज एक स्ट्रेस पड़ता है, प्रेशर पड़ता है आपके लोअर लेग्स के पोर्शन के ऊपर और उसके कारण जो है वो काफ़ी दर्द होता है। तो उसके दूसरे भी कुछ रीजंस होते हैं, जैसे कि आप कोई ऐसी ट्रेनिंग कर रहे हैं, स्पेशली कोई स्पोर्ट्स की कोई ट्रेनिंग हो रही है, कोई मिलिट्री की ट्रेनिंग हो रही है, या फिर कोई एथलेट्स के रिलेटेड कोई ट्रेनिंग हो रही है, तो वो और काफ़ी ज़्यादा दिनों तक चलती है, तो उसके कारण भी आपको ये शिन पेन का प्रॉब्लम हो सकता है। फिर और रनिंग करते हैं आप, स्पेशली जो हील एरिया होते हैं, जो पहाड़ी इलाके होते हैं, वहाँ पे आप ऊपर की ओर जो है वो दौड़ लगाते हैं, तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम जो है वो आपको हो सकता है। बिकॉज स्पेशली जो प्रेशर पड़ता है वो आपके लोअर लेग्स के ऊपर पड़ता है और वो समझो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहता है वो एरिया में, तो उसके कारण जो सीन बोन होता है वहाँ पे दर्द शुरू हो जाता है कि जिसको हम सीन पेन कहते हैं। फिर आपके जो पाव है या फिर आपके जो फीट का जो भाग है वो काफ़ी फ्लैट है, तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम होता है। तो उसका, उसको सॉल्व करने के लिए प्रॉपर आपको जो है वो शूज़ पहनने चाहिए कि जिससे ये प्रॉब्लम जो है वो आप सॉल्व कर सकें। फिर दूसरा एक प्रॉब्लम ये होता है कि आप ऐसे सरफेसेस के ऊपर वर्कआउट करते हैं कि जो काफ़ी हार्ड सरफेसेस है, जैसे कि ऐसे सरफेसेस के जहाँ पे प्लास्टर किया हुआ है और टाइल्स वगैरह लगाई हुई है और वो काफ़ी हार्ड सरफेसेस बन जाती है, और हार्ड सरफेसेस पर आप देखो तो प्रेशर जो है डायरेक्टली आपके लेग्स के जो लोअर भाग है वहाँ पे ज़्यादा प्रेशर पड़ता है और उसके कारण भी ये सीन पेन का प्रॉब्लम हो सकता है। फिर आपने जो जूते जो आप पहनते हैं, आप जो शूज़ पहनते हैं वो सही से नहीं पहनते, या फिर जो घिसे पिटे जूते हैं काफ़ी पुराने हो गए हैं जूते, फिर भी आप चेंज नहीं करें और उनको ओवर यूज़ कर रहे हैं, तो उसके कारण भी ये मसला हो सकता है। तो डिटेल में जानते हैं, तो ऐसे ही सीख सकते हैं आप मेडिसिन कोर्स में किसी भी बीमारी के बारे में, कि जैसे आज यहाँ पे हम डिटेल में सीन पेन के बारे में सीखेंगे कि उसके सिम्टम्स क्या होते हैं, कौन सी पांच सबसे अच्छी दवाइयाँ हैं। तो ऐसे ही सीख सकते हैं मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें आप व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे। तो आप समझते हैं सिम्टम्स के बारे में कि सीन पेन के सिम्टम्स क्या होते हैं, कि जब ओवर यूज़ के कारण समझे कि वहाँ पे इंजरी हो ही गई है, तो सबसे पहला सिम्टम डेवलप होता है कि आपको वहाँ पे दर्द होता है और सूजन जो है वो देखने को मिलती है। कि यहाँ पे आप डायग्राम में आप देखो कि एरिया ऑफ पेन जो है वो यहाँ पे लिखा है, तो जो मसल्स यहाँ पे आप देख रहे हैं, बॉन की जो टिश्यूज देख रहे हैं, जो लिगामेंट्स होते हैं वहाँ पे, जो स्नायु होते हैं, तो वहाँ पे एक सूजन होती है और सूजन के कारण आपको जो है वो दर्द होता है। फिर आपके दोनों लेग्स में आपको दर्द होगा या फिर किसी एक लेग में ज़्यादा दर्द होगा, तो ये एक सिम्टम्स डेवलप होता है। तीसरा है शार्प पेन होता है कि अचानक से काफ़ी बहुत ज़्यादा पेन आपको होने लगता है आपके जो सीन के आसपास। फिर समझो कि आप कोई पुश करते हैं आपके सीन के एरिया को, या फिर थोड़ी सी भी आप ऐसी एक्टिविटी करने लगते हो रनिंग की या फिर एक्सरसाइज की, तो आपको जो है वो काफ़ी दर्द होता है वहाँ पे। और ये दर्द जो है वो बढ़ता है जब आप एक्सरसाइज करते हैं, और एक्सरसाइज के बाद भी ये दर्द जो है वो बढ़ने लगता है। बट जब आप रेस्ट करते हैं तो रेस्ट से ये दर्द जो है वो धीरे धीरे कम होने लगता है।
तो उसके ट्रीटमेंट की हम बात करें तो ट्रीटमेंट का पहला ऑप्शन है रेस्ट, कि एटलीस्ट आपको दो से चार वीक जितना जो वो रेस्ट करना होता है कि जब आपको शिन पेन का प्रॉब्लम होता है। सेकंड हम देखें तो कोल्ड कॉम्प्रेस, मतलब कि आपको जो शिन बोन का जो पोर्शन है कि जहाँ पे आपको काफ़ी दर्द हो रहा है तो वहाँ पे आपको बर्फ़ यूज़ करना है और उससे अच्छे से मालिश करनी है, और वो आप दिन में दो या तीन बार कर सकते हैं कि जिससे दर्द जो है वो आपका कम हो, सूजन वगैरह कम हो, कि जिसको कोल्ड कॉम्प्रेस थेरापी की जाती है आइस मतलब कि बर्फ़ को यूज़ करके। तो ये खास आपको करना होता है ट्रीटमेंट में। तो पहला आपको रेस्ट तो करना ही है और सेकंड जो है वो आपको बर्फ़ से अच्छे से वहाँ पे जो है वो मालिश करनी है, और वो भी दिन में तीन चार बार। तीसरा है आप फिजियोथेरापिस्ट को भी कंसल्ट कर सकते हैं कि जो प्रॉपर आपको एक्सरसाइज भी सजेस्ट करेंगे कि जिससे शिन पेन का एक प्रॉपर ट्रीटमेंट हो सके। चौथा ऑप्शन बनता है और दवाइयों के, जिसके अंदर पेन किलर या फिर एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स की जो आपके शरीर के अंदर दर्द भी कम करती है और सूजन कम करने का काम करती है। और छठा ऑप्शन है कि आपको सही तरह से आपको शूज़ पहनने चाहिए, कि ऐसे शूज़ पहनिए कि जो स्पेशली जो आपको शॉक लग रहा है, जो प्रेशर लग रहा है, तो वो एब्जॉर्ब करें और प्रेशर को कम करे और जिससे ये प्रॉब्लम आपको ना हो। तो सही प्रकार से आपको शूज़ भी पहनने पड़ते हैं। तो ये छः ऑप्शंस बनते हैं ट्रीटमेंट के। तो अब बात करते हैं दवाइयों की। तो पांच सबसे अच्छी दवाइयों में सबसे पहला ऑप्शन है पेन किलर्स के तौर पे एसिक्लोफेनेक या फिर डाइक्लोफेनेक का। दूसरा ऑप्शन बनता है आइबुप्रोफेन की जो एक और non steroidal anti inflammatory drug है। तीसरा ऑप्शन है कीटोरोलेक का। चौथा ऑप्शन बनता है पैरासीटामोल और पांचवा है मैक्वेस्टिन के टैबलेट्स का। तो सभी के बारे में डिटेल में जानते हैं। शुरुआत करते हैं एसिक्लोफेनेक के। सो एसिक्लोफेनेक की जो एक non steroidal anti inflammatory drug है कि जो सूजन भी कम करती है और दर्द भी कम करने का काम करती है। तो उसके डोज की हम बात करें तो 100 मिलीग्राम जितना पेशेंट इसका डोज ले सकता है और वो भी दिन में दो बार के। यहाँ पे जो आप उसके टैबलेट्स देख रहे हैं एसिक्लोफेनेक के सस्टेन रिलीज या फिर उसके डिस्पर्सिबल टैबलेट है, तो वो पेशेंट जो वो दिन में एक या फिर दिन में दो बार ले सकता है कि जिससे उसका शिन पेन का जो दर्द है वो कम होता है। सेकंड हम देखें तो उसी का अल्टरनेटिव है, समझे कि आपको एसिक्लोफेनेक सूट नहीं हो रही तो आप डाइक्लोफेनेक भी यूज़ कर सकते हैं और डाइक्लोफेनेक में उसके इंजेक्शंस का भी ऑप्शन रहता है, जैसे कि डायनापार का इंजेक्शन आता है, डाइक्लोफेनेक के टैबलेट्स भी आते हैं 50 मिलीग्राम, 25 मिलीग्राम के अंदर और 75 मिलीग्राम का उसका इंजेक्शन है। तो उसके डोज की हम बात करें तो 50 मिलीग्राम दिन में दो बार या फिर दिन में तीन बार पेशेंट जो वो ले सकता है और खासकर लो डोज से ट्रीटमेंट स्टार्ट की जाती है तो 50 एम जी समझो कि आप दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार लेते हैं तो भी आपका दर्द और सूजन कम करता है ये।
फिर सेकंड ऑप्शन है आइबुप्रोफेन का, कि जो ब्रूफेन के जो टैबलेट्स है वो आप चाहे 200 सौ में यूज़ कर सकते हैं या फिर 400 mg में, और ख़ासकर ट्रीटमेंट जो है वो लोअर डोज से ही स्टार्ट की जाती है। और ये आप बच्चों में भी यूज़ कर सकते हैं और 20 mg पर केजी पर डे के हिसाब से बच्चों में उसका डोज जो है वो दिया जाता है। तीसरा मेडिकेशन है वो है कीटोरोलैक, के जो शिन पेन में काफ़ी यूज़फुल साबित हो सकता है, कि जिसका डोज रहता है 10 से लेकर 20 मिलीग्राम ओरली हर छः घंटे पे और मैक्सिमम 90 mg पर डे जितना डोज जो है वो आप ले सकते हैं। तो उसके दो तरह के से टैबलेट अवेलेबल होते हैं। डिस्पर्सिबल टैबलेट मतलब कि जो पानी में आप डालते हैं और उसका एक सॉल्यूशन बना के डायरेक्टली आप ओरली लेते हैं या फिर डायरेक्टली टैबलेट भी आप खा सकते हैं। चौथा ऑप्शन है यहाँ पे हमारे पास पैरासीटामोल का ऑप्शन है। तो पैरासीटामोल भी एक नॉन स्टेरॉइडल एंटी ड्रग के तौर पे वो काम करती है और ये भी आपके शरीर में दर्द है, सूजन वगैरह है, वो भी काम करती है। और समझो कि शिन पेन के कारण आपको बुखार जैसा भी हो रहा है तो उस वक्त पैरासीटामोल जो है वो आपको मदद कर सकती है। तो ये जो है वो दिन में तीन बार पेशेंट खा सकता है और ये मेडिकेशंस मैक्सिमम और फोर थाउजेंड मिलीग्राम पर डे से ज़्यादा जो है वो नहीं लेनी चाहिए। और सेफ डोज की हम बात करें तो 2000 हज़ार एम जी मतलब कि दो ग्राम से ज़्यादा उसको नहीं लेनी चाहिए। फिर बात करते हैं पांचवी मेडिकेशन, वो है मैक्वेस्टिन। तो मैक्वेस्टिन जो है एक टाइप का न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट है। तो आप पेन किलर तो समझो यूज़ करते हैं, पर जो मैक्वेस्टिन लेने से आपको फ़ायदा ये होगा कि ये आपको ऐसे न्यूट्रिशंस प्रोवाइड करेगा कि जो हड्डियों की मजबूती के लिए भी ज़रूरी है, मसल्स के हेल्दीनेस के लिए भी ज़रूरी है और दर्द और सूजन को कम करने में भी ये काम करेगा। तो उसके अंदर एक यूनिक कॉम्पोजिशन है कि जिसको यूनिवेस्टिन कहा जाता है और ये आपके जॉइंट और जो पेन रिलेटेड प्रॉब्लम्स होते हैं उसको ठीक करने के लिए हेल्प करता है। तो शिन पेन के दौरान पेशेंट्स जो है वो मैक्वेस्टिन के टैबलेट भी ले सकते हैं। तो ये खासकर 250 या फिर 500 mg के डोज में अवेलेबल होते हैं। तो अगर आपको 500 mg वाला आप यूज़ करते हैं तो दिन में दो बार यूज़ कर सकते हैं और 250 mg दिन में दो बार और 500 mg है तो दिन में सिर्फ एक ही बार उसको यूज़ करें। और ख़ास ये ध्यान रखना है कि दो टैबलेट के बीच में 12 घंटे का टाइम इंटरवल रखना चाहिए कि अगर आप 250 mg में यूज़ कर रहे हैं तो दो टैबलेट के बीच में प्रॉपर 12 घंटे का टाइम इंटरवल रखिए और एक ही टैबलेट ले रहे हैं तो दिन में एक ही खाएं। अब बात करते हैं उसके एडवर्स इफ़ेक्ट्स की। तो ये जो दवाई आप यूज़ करते हैं ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स कर सकती है, जैसे कि ये लेने के बाद आपको वॉमिटिंग हो सकती है। फिर एक सीरियस साइड इफ़ेक्ट है कि अगर कोई पेन किलर्स को लंबे समय तक यूज़ करता है तो उनके कारण आपको स्टमक पेन या फिर पेट में अल्सर हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, उल्टी हो सकती है, अपाचन की कंडीशन और डायरिया हो जाते हैं कुछ लोगों को, सीने में जलन मतलब कि हार्टबर्न जैसा फील होता है और आपकी भूख जो है वो कम हो जाती है। तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करवाती है ये मेडिकेशंस। तो उसी के कारण उसके कुछ कॉन्ट्रा इंडिकेशंस हैं, जैसे कि जो हार्ट डिसीज़ वाले जो पेशेंट है वो ये मेडिकेशंस को यूज़ ना करें। पेरिफेरल आर्टरी डिसीज़ मतलब कि जिनके शरीर के अंदर उनकी ब्लड वेसल्स रिलेटेड प्रॉब्लम है, क्या उनकी ब्लड वेसल्स के अंदर प्लेक जमा हुआ है, फैट जमा हुआ है या फिर कोलेस्ट्रॉल जमा हुआ है, तो ये मेडिकेशंस को यूज़ नहीं करनी है। फिर आपको हार्ट रिलेटेड कोई भी बीमारी है जैसे कि सेरेब्रोवास्कुलर डिसीजेज हम कहते हैं, फिर पेट में आपको अल्सर है कि जिसको पेप्टिक अल्सर हम कहते हैं, या फिर इन्फ्लामेटरी बाउल डिसीज है आपको, तो भी ये मेडिकेशंस को यूज़ नहीं करनी है। लीवर या फिर किडनी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, बच्चों में ये मेडिकेशंस को यूज़ ना करें, स्पेशली जो एसिक्लोफेनेक है या फिर जो हमने कीटोरोलेक की बात की तो वो बच्चों में यूज़ ना करें। सेफ मेडिकेशंस की हम बात करें बच्चों के लिए तो शिन पेन समझो कि छोटे बच्चों में हो रहा है या फिर ट्वेल्व से एटीन के बीच की एज में बच्चों में हो रहा है, तो ऐसे लोगों के लिए पैरासीटामोल या फिर आइबुप्रोफेन जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं। और ये मेडिकेशंस को प्रेगनेंसी के दौरान भी यूज़ नहीं की जाती। फिर एक और यहाँ पे एक एडवाइस रहती है कि शिन पेन समझो कि आपको रहता है और आप ऐसा फील कर रहे हैं कि आपकी हड्डियों में कमजोरी है, तो उस वक्त आप कैल्शियम एंड विटामिन डी थ्री के सप्लीमेंट्स ले सकते हैं कि जो आपको एक और न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स प्रोवाइड करते हैं जिसके अंदर कैल्शियम रहता है 500 मिलीग्राम जितना और विटामिन डी थ्री रहता है 250 आई यू जितना, और ये आपके शरीर के अंदर विटामिन डी एंड कैल्शियम की डेफिशिएंसी को पूरा करता है और जिसके कारण ये कमी पूरी हो जाने के कारण आपकी हड्डियाँ जो है वो काफ़ी मजबूत रहती है। तो ये खासकर दिन में एक ही बार पेशेंट लेते हैं, आप रात को ये मेडिकेशन सोने से पहले जो है वो खा सकते हैं। पर इनके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, जैसे कि ये दवाइयाँ कॉन्स्टिपेशन करवाती है, नॉजिया, वॉमिटिंग, भूख कम हो जाना और प्यास लगना, आपको यूरिनेशन बढ़ा सकती है, पेट में दर्द, मसल्स वीकनेस जैसे साइड इफेक्ट, यूरिन के अंदर कैल्शियम का लेवल बढ़ना, allergic reactions, itching, wheezing, rashes and swelling हो सकती है आपके थ्रॉट में या फिर आपके टंग के ऊपर, मतलब कि आपके जीभ के ऊपर। तो ऐसी कोई भी साइड इफेक्ट होती है तो ये मेडिकेशन को लेना बंद कर देना चाहिए। तो इस तरह से शिन पेन की जो है वो ट्रीटमेंट आप कर सकते हैं। तो ऐसे ही सीखना है अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। स्पेशली हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए। हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine zero one six three one two zero two zero. तो डायरेक्टली हमें व्हाट्सएप करें एंड ये कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ऐप को डाउनलोड करें या फिर हमें व्हाट्सएप करें। Good luck and all the best.